जैसे कि देख पा रहे हैं, आज मेरे पास हीरो मोटोकॉर्प की most popular best selling bike Hero Splendor BS6 Fi वाली वेरिएंट है। सबसे पहले यहाँ पे आपको एक प्रूफ दिखा दें, इस जगह पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा प्रोग्रामेंट एफ आई, और एक लुक वाइज आपको कंप्लीट समझ में आ रहा होगा कि एक बी एस सिक्स की बाइक है। और आज की टॉपिक जो होने वाली है बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि इसका फ्यूल पंप कैसे वर्क करता है और उसको हम ओपन करके कंप्लीट डिटेल में बताएंगे। कंप्लीट इसका फ्यूल पंप टैंक से बाहर निकालेंगे और इसके अगर ख़राब हो जाए तो क्या-क्या चीज़ चेक करेंगे, कहाँ से करंट चेक करेंगे और उसको ओपन करके दिखाएंगे उसके अंदर मोटर कितने का असेंबल है, उसका फ्यूल पंप का कुल प्राइस कितना है, उसके जाली का कितना प्राइस है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए। एक एक प्रोसेस के बारे में बता देंगे कि किस तरह से फ्यूल पंप को ओपन करके उसकी क्लीनिंग करना है। तो वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि अभी सिर्फ बी एस सिक्स से रिलेटेड वीडियो शूट हो रहा है और आप सभी तक पहुंचा रहे हैं ताकि आप लोगों को पता चल सके किस तरह से फ्यूल पंप वर्क करता है। बाय the way वो कहीं से ख़राब हो जाए तो किस तरह से प्रॉब्लम का शॉर्ट आउट और सोल्यूशन निकालना है। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम दिखाते हैं डायरेक्ट पैनल ओपन करके, फ्यूल टैंक ओपन करके कि किस तरह से इसका फ्यूल पंप वर्क करता है और वो कहाँ पर असेंबल है। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको हम बता दें कि अगर आप भी बी एस सिक्स के रिलेटेड वीडियो देखना है में इंटरेस्टेड हैं, बाइक या कार या फिर कोई भी बाइक रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हैं तो Mechanik Tv का एप्लीकेशन एक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। उस एप्लीकेशन में सिर्फ बी एस सिक्स रिलेटेड वीडियो मिलता है और अच्छी से अच्छी जानकारियों वाली वीडियो मिलता है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके एक बार ज़रूर से ज़रूर उसे डाउनलोड कर लीजिए और उसमें आप अच्छी से अच्छी वीडियो सीख सकते हैं कि कैसे पंप वगैरह, इंजेक्टर वगैरह वर्क करता है। चलिए बिना टाइम वेस्ट के इसके पैनल वगैरह ओपन करते हैं और आपको हम दिखाते हैं कहाँ पे इसका पंप है और कैसे वर्क करता है। तो फ्रेंड सबसे पहले इसके क्या करेंगे, पैनल को ओपन करेंगे, ये इजीली ओपन हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे, इसके जो टेन एम एम का एक सीट में बोल्ट होता है उसको वहाँ से रिमूव करेंगे ताकि हमारा इजीली टैंक ओपन हो जाए। तो यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा इस जगह पे इसका एक टेन एम एम का बोल्ट लगा हुआ है, इसको भी यहाँ से हम रिमूव कर लेंगे ताकि आसानी से हमारा सीट निकल जाए। चलिए इसके लेफ्ट साइड के हो गया, अब राइट साइड के ओपन करते हैं। तो चलिए इधर का भी पैनल वगैरह हम ओपन कर लेते हैं। ये ओपन हो गया। अब इसके जो टेन एम एम का बोल्ट है उसको भी हम यहाँ से रिमूव कर लेते हैं। तो ये भी यहाँ से टेन एम एम का एक बोल्ट ओपन हो गया। अब इसके सीट को ओपन करेंगे, ये हमारा सीट भी ओपन हो गया। अब क्या करेंगे, इसके डायरेक्ट फ्यूल टैंक को ओपन करेंगे और आपको हम दिखाएंगे कहाँ पे इसका पंप असेंबल है। उससे पहले इसके वायरिंग और पंप किस तरह से ओपन करना है उसके बारे में आपको डिटेल देते हैं।
तो फ्रेंड चलिए यहाँ पे एक जो ट्वेल्व एम एम का बोल्ट है इसको भी ओपन कर लेते हैं। ये इजीली ओपन हो जाएगा। उसके बाद इसके वायरिंग और पाइपलाइन का कनेक्शन कैसे ओपन करना है उसके बारे में आपको बता देंगे। एकदम ईजी स्टेप है और आपको नहीं लगता कि इस तरह से डिटेल में कहीं भी एप्लीकेशन पे आपको वीडियो देखने को मिलेगा। और इसी तरह से हम पर डे टेक्निकल और बी एस सिक्स के रिलेटेड वीडियो लाते हैं। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए, सपोर्ट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। मुझे सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिए और शेयर कीजिए ताकि और भी मैकेनिक भाइयों को पता चल सके कि इस एप्लीकेशन पे, इस चैनल पे सिर्फ बी एस सिक्स के रिलेटेड सपोर्टेड वीडियो आते रहता है। तो फ्रेंड वो भी ओपन हो गया। अब यहाँ से इसका जो एक फ्यूल का एक यहाँ पे वायर होता है जो फ्यूल गेज बताता है, इसको ओपन करेंगे और इसके अंदर एक पंप में वायर लगा होता है, कनेक्ट होता है, उसको भी हम ओपन करके आपको डिटेल में समझाते हैं। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड सारा कनेक्शन और पाइपलाइन निकाल दिया। अब इसका टैंक जो है इजीली ओपन हो जाएगा। और देखिए कनेक्शन कहाँ कहाँ पे कौन कौन से होता है। सबसे पहला हमारा होता है इस जगह पे फ्यूल पंप का एक पाइपलाइन बना होता है। यहाँ पे ये पाइपलाइन हमारा फ्यूल पंप का होगा और एक यहाँ पे इस तरह से थ्री वायर होगा ये, और एक यहाँ पे चारकोल कैनिस्टर का एक पाइप होता है, ये वाला पाइप होता है। तो तीन चीज़ों को आप निकालिएगा और एक यहाँ पे गेज वाला पंप, उसके बाद यहाँ पे आपको बैक एंगल सेंसर देखने को मिल जाएगा। इन सभी के ऊपर बैक एंगल सेंसर के ऊपर वीडियो बना है, नीचे जो एप्लीकेशन है उसमें आप जाके देख सकते हैं। आप चलिए इसका fuel pump direct completely open करते हैं और आपको डिटेल में बताते हैं। फ्यूल टैंक ओपन करने के बाद इस तरह से आपको कंप्लीट दिख जाएगा। यहाँ पे इसका चारकोल कैनिस्टर लगा हुआ और यहाँ पे इसका फ्यूल गेज है। और ये एक इसका देख पा रहे हैं हंड्रेड सीसी की गाड़ी है, तो इस पर एक हंड्रेड सीसी जैसा इसका फ्यूल पंप है। तो इसके अंदर एट एम एम के बोल्ट टाइट हैं, इसको ओपन करना है। और ओपन करने के बाद आपको स्टेप बताएंगे, एक एक स्टेप कि किस तरह से ओपन करके इसको हम बाहर लेंगे और किस तरह से इसका पंप लगा हुआ है। और किसी भी चीज़ का अगर आपको प्राइस देखना हो तो नीचे सारे चीज़ों का प्राइस मैंने मेंशन कर दिया है, नीचे आप जाके देख सकते हैं। और जिस स्टेप से हम ओपन कर रहे हैं उसी स्टेप से आपको ओपन करके फिटिंग करना है। कंप्लीट आपका फ्यूल पंप वर्क करेगा और starting problem, missing problem, air problem कुछ नहीं आएगा गाड़ी में। ईजिली स्टार्ट होगी और ईजिली गाड़ी हमारी चलेगी। तो सबसे पहले जब भी ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा एक इसके अंदर यहाँ पे एक डॉट सा बना हुआ है, एक निशान सा बना हुआ है इस जगह पे, जो कंप्लीट एरो हमारा इधर बना हुआ है, ये एरो हमारा इस साइड रहेगा और ये पाइपलाइन भी हमारा इस साइड रहेगा। और इसका फ्यूल पंप बीच टैंक में असेंबल नहीं है, एकदम लेफ्ट साइड पे असेंबल है ताकि हमारी गाड़ी कम से कम पेट्रोल में चले। तो इस तरह से कुछ इसके छः बोल्ट्स होते हैं जिसको हम ओपन कर दें और यहाँ पे इसका फ्यूल पंप असेंबल है। अब इसको इस तरह से ईजीली एकदम अच्छे से निकालेंगे ताकि कहीं से कुछ इशू ना हो। और जिस स्टेप से हम उतार रहे हैं उसी स्टेप से आपको निकालना है। तो कुछ देख पा रहे हैं इस तरह से ये निकलेगा, आपको हम परफेक्टली दिखाते हैं। ये देख पा रहे हैं यहाँ पे इसकी जाली अटैच हो रही है, इसकी जाली को भी हम परफेक्टली ले लेंगे और इसको अच्छे तरह से निकालेंगे और फिर अच्छे तरह से इसको फिटिंग करेंगे ताकि कहीं से कुछ इशू ना हो। ये जाली को जो अटैच हो रहा है इसके थोड़ा सा हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से अच्छे से करेंगे और कहीं से वीडियो कट नहीं करेंगे ताकि आप सभी भाई को पता चल सके। तो फ्यूल पंप का जो जाली है ये थोड़ा सा अटैच हो रहा है और इसको अच्छे से हम अंदर से ले लेते हैं ताकि ये देखिए कुछ इस प्रकार से इसको लेना है और ये बड़ा साइज़ में होता है और इस पर पेट्रोल भी भरा हुआ है, इसलिए ये थोड़ा सा निकलने में टफ हो रहा है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से ये निकल आएगा और ये कंप्लीट एक छोटा सा इसका फ्यूल पंप है और इस पर तीन वायर अटैच है। तो कौन सा वायर क्या चीज़ का है उसके बारे में आपको हम डिटेल में बताएंगे, क्योंकि जब भी हम वीडियो बनाते हैं तो वीडियो क्या बनाते हैं एकदम डिटेल में बता बनाते हैं ताकि आप सभी को कहीं से प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए इसके बारे में कुछ थोड़ा सा हम डिटेल दे देते हैं ताकि आप सभी को पता चल सके। तो फ्रेंड देख पा रहे हैं इसके कनेक्शन को बताने के लिए इसके हम इस साइड पे ले आए हैं और इसके भी देखिए तीन वायर है और यहाँ पे अगर तीन वायर का कनेक्शन देखा जाए तो इसमें भी तीन वायर है। तो अगर थोड़ा सा नज़दीक से आपको दिखा देते हैं, इस पर जो तीन वायर है तीनों हमारा जो है ये हमारा ग्रे कलर का एक एक वायर है कंप्लीट, और यहाँ पे वाइट पट्टी बना हुआ है, यहाँ पे येलो पट्टी बना हुआ है और यहाँ पे आपको ब्लू पट्टी बना हुआ है। और तीनों में अगर मल्टीमीटर से चेक करें करंट तो इन तीनों में आपका जो है नाइन नाइन वोल्ट का करंट आएगा, ट्वेल्व वोल्ट क्रॉस नहीं करता है। और इसी से हमारा क्या होता है कि पंप वाले वायर में इसमें असेंबल होता है कंप्लीट, इसी से फ्यूल का छिड़काव होता है और एकदम छोटा सा इसके अंदर फ्यूल पंप लगा हुआ है। और यहाँ पे एक आपको दिख पा रहा होगा व्हाइट कलर की एक जाली लगी हुई है जिससे हमारा एकदम कंप्लीट अच्छे से पेट्रोल फिल्टर होके इसके अंदर से आता है और इधर से प्रेशर बना के छिड़काव करता है डायरेक्ट हमारे इंजेक्टर में। इसमें पाइपलाइन बना होता है। और इसको बाय the way अगर आपको ओपन करना हो तो यहाँ पे अगर देखें तो इस जगह पे एक क्लैंप बना हुआ है। इस क्लैंप को अगर इस जगह से इजीली ओपन करेंगे तो आप फिल्टर को ओपन कर सकते हो और इसका मात्र इक्कीस रुपये प्राइस है। इस वाले ऑयल फिल्टर को आप रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। प्लस अगर इसको ओपन करना हो तो यहाँ पे भी तीन लॉक लगे हुए हैं। बाय the way गाड़ी कभी मिसिंग मारेगी तो इसको भी हम लोग ओपन करके दिखाएंगे किस तरह से इसको ओपन करना है। एकदम नॉर्मल है। यहाँ पे भी एक कंप्लीट दिख रहा होगा, इस जगह पे एक लॉक बना हुआ, यहाँ पे लॉक बना हुआ और यहाँ पे और यहाँ पे लॉक बना हुआ। अब हम बात कर लेते हैं ये तीन वायर है क्यों। सबसे पहला वायर हमारा ये जो ग्रीन वाला वायर हो गया, ये हमारा अर्थ के लिए काम करता है, ये इस पर करंट हमारा नहीं आता है। आप सभी को पता होगा कोई भी चीज़ वर्क करने के लिए एक अर्थ की ज़रूरत पड़ती है। प्लस ये हमारा मेन लाइन हो गया है ये, और दूसरा ब्लू। अब यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाता है, जैसे ही हम गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं उस पर हमारा ट्वेल्व वोल्ट का करंट आता है जब हमारा फ्यूल मोटर चलता है ट्वेल्व वोल्ट का करंट इसमें आने के बाद। अब जैसे ही हम गाड़ी को स्टार्ट मारते हैं तो ट्वेल्व वोल्ट का ये जो करंट है ये डायरेक्ट कन्वर्ट होकर ब्लू वाले वायर पे चला जाता है। यानी जब गाड़ी स्टार्ट होती है तो इसमें बैटरी का करंट फिर आना बंद हो जाता है, फिर इसमें चला जाता है करंट। आप लोग इजीली समझ पा रहे होंगे। ये तो हमारा ग्रीन कलर का हो गया अर्थ वायर, और ये हमारा हो गया जब गाड़ी स्टार्ट होती है जब इसमें करंट आता है, जब गाड़ी का सिर्फ इग्निशन ऑन करके गाड़ी को बंद करते हैं उस सिचुएशन में भी हमारा मोटर चलता है, बट वो बैटरी के करंट से चलता है, तो वो इस वाले वायर में करंट उसका जाता है। यानी तीन वायर का दोनों में से ट्वेल्व ट्वेल्व वोल्ट का करंट आता है और एक हमारा सिर्फ अर्थ हो गया। और ये देख पा रहे कितने सेफली से इसको साइड बाय साइड लगाया गया, आपको दिख रहा होगा। तो इसको साइड साइड करके लगाया ताकि कहीं से कुछ शॉर्ट सर्किट ना हो। और अगर इस जगह पे गौर से देखें स्प्लेंडर वाली बाइक में तो यहाँ पे आपको एक ओरिंग देखने को मिलेगा जिससे हमारी गाड़ी का जो है कहीं से पेट्रोल का लीकेज ना हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी। तो ऐसे हम अभी वीडियो को एंड नहीं करेंगे, इसको फिटिंग करेंगे, असेंबलिंग करने के बाद फिर गाड़ी का पंप ऑन ऑफ करके आपको हम डायरेक्ट दिखाएंगे कि हमारा पंप वर्क कर रहा है। तो चलिए इसको हम जिस तरह से ओपन किए थे उस तरह से असेंबल करेंगे। और रहा इसकी ओपन करने की, तो इसको हम Fuel Pump को भी ओपन करेंगे जब गाड़ी हमारी मिसिंग मारेगी तो इधर से भी एक ओरिंग बना होता है, इस सबको भी हम ओपन करेंगे। वर्किंग प्रोसेस तो आपने देख ही लिया, अब इसके असेंबलिंग के बारे में बताते हैं। तो फ्रेंड इसको असेंबल करने के लिए कुछ नहीं करना, सिर्फ इजीली असेंबल हो जाएगा। और ख्याल रखें कि हमारे टैंक में स्क्रैच ना हो। थोड़ा सा आपको नीचे करके दिखाते हैं कैसे इसको डालना है। सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसके जो पंप वाला जो हमारा ये एरिया है इसको डालेंगे और एकदम स्लोली स्लोली, ताकि कहीं से फंसे ना और ये कहीं से कटे ना, तो एकदम ईजीली असेंबल हो जाएगा। आपको हम दिखा देते हैं, देखिए एकदम नॉर्मल प्रोसेस है। ये देखिए हमारा पंप एकदम इजीली असेंबल हो गया, ये परफेक्ट यहाँ पे बैठ गया, ये देख रहे होंगे। अब इसका जो एक क्लैंप टाइप का बना हुआ है उसको हम यहाँ पे असेंबल करेंगे और इसमें एक निशान बना हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट, जब भी आप इंजन का काम करते हैं उसमें टाइमिंग देखते हैं, तो आप बी एस सिक्स की गाड़ियों में क्या करना पड़ेगा कि पंप वगैरह ओपन करना है या फिटिंग करने के उस समय क्या करना पड़ेगा, आपको टाइमिंग देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आपको एक टाइमिंग का डॉट दिख रहा होगा, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसको फिटिंग कर देते हैं। और इस जगह पे दिख पा रहा होगा एक डॉट बना हुआ, ईजिली ये बैठ जाएगा। उसके बाद छः जो एट एम एम के बोल्ट हैं उसको यहाँ पे असेंबल करके डायरेक्ट टैंक को हम असेंबल करेंगे और आपको हम दिखाएंगे किस तरह से प्रेशर के साथ छिड़काव करेगा और हमारी गाड़ी स्टार्ट भी होगी एकदम ईजिली और ईजिली बंद होगी। और स्टार्ट करने के बाद आपको हम दिखाएंगे मीटर में कोई एरर कोड लाइट नहीं जलेगा। और आप भी अगर आपकी गाड़ी मिसिंग मारती है या फिर Fuel Pump नहीं काम करता है या फिर कहीं से कुछ इशू लगता है, तो जो स्टेप आपको हम बताएं वही स्टेप आप यूज करके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट और सोल्यूशन निकाल सकते हैं। तो चलिए इसके और सारे जो बोल्ट हैं उसको हम टाइट कर लेते हैं ताकि वीडियो की लंबी लेंथ ना हो। तो चलिए सारे एट एम एम के बोल्ट को टाइट करते हैं और असेंबलिंग का मेन प्रोसेस बताते हैं किस तरह से असेंबल करना है। चलिए वीडियो को, तो फ्रेंड ये फाइनली कम्प्लीटली टाइट हो गया। अब इसको चलिए इसके चेसी पर असेंबल करते हैं। तो यहाँ पे असेंबल करने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, इस तरह से टैंक को डाल देंगे। उसके बाद इसके पाइपलाइन और इसके कनेक्शन लेते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं किस तरह से हमारा मोटर वर्क करता है। तो फ्रेंड देख पा रहे हैं सारे चीज़ों को असेंबल कर दिया। पाइप को लगाने से पहले इसके ईयर जो होते हैं इसको निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले इग्निशन को ऑन करेंगे, सुनेंगे हमारा Fuel Pump चल रहा है या नहीं। तो देखिए हमारा Fuel Pump ईजिली चल रहा है। अब इसके जो थोड़े से ईयर है ये निकाल लेते हैं, वरना फिर स्टार्टिंग में प्रॉब्लम करेगी गाड़ी। देखिए ईयर निकल रहा है, ये देखिए पेट्रोल की भी अच्छे से सप्लाई होने लगी। अब इसको असेंबल करके डायरेक्ट फाइनल गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे। ये देखिए हमारा कंप्लीट असेंबल हो गया। अब गाड़ी को स्टार्ट मारते हैं।
तो फ्रेंड हमारी गाड़ी देख पा रहे हैं कम्प्लीटली स्टार्ट हो गई है। स्टार्ट करने के बाद आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो देखना होता है, यहाँ पे आपको कोई एरर कोड देखने को नहीं मिलेगा। जैसे गाड़ी को स्टार्ट मारेंगे, ये देखिए एकदम चला गया, कहीं से कुछ मिसिंग भी नहीं है और हमारा फ्यूल पंप एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है, कहीं से कोई लीकेज नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आप सभी को पता होगा इसमें सिर्फ B S six related video आ रही है। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी सी टॉपिक लेकर। तब तक के लिए thanks for watching और वीडियो को फैला दीजिए, सारे मैकेनिक भाइयों तक पहुँचा दीजिए ताकि सभी लोग को पता चल सके। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छी सी टॉपिक लेकर, या फिर आपके मन में अगर कोई भी सवाल चल रहा होगा तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो में आपके ऊपर हम कवर करके बता दें। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।